नाम बदलने का जो एक राजनीतिकरण इस समय हमारे देश में चल चुका है, अब उसको लेकर कई सारे सवाल खड़े होने लगे हैं। जय हिंद दोस्तों, बात दरअसल ये है कि यूपी में होने वाले हैं विधानसभा चुनाव। ऐसे में यूपी की जो राजनीति है वो गरमाई हुई है। हर एक छोटे से छोटे मुद्दे को भी इस तरह से आपके सामने लाया जा रहा है जैसे कि बहुत बड़ी सेंसेशनल न्यूज़ हो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। नाम बदलने की राजनीति जो है वो यूपी से ही शुरू हुई थी। कई सारी जगहों के नाम बदले गए, कई सारी सड़कों के नाम बदले गए। अभी हाल ही में भोपाल में भी रानी कमलापति स्टेशन एक नाम रखा गया, हबीबगंज का नाम बदलकर। तो ऐसे नाम बदलने की जो राजनीति है वो काफ़ी अच्छे तरीके से चल पड़ी है। लोग अब इसको पॉजिटिव वे में भी देख रहे हैं कि भाई जो मुस्लिम आक्रांता थे उनके नामों को बदल कर हिंदू हिंदू के जो राजा हैं उनके नामों पर नाम रखा जाए। तो ऐसे में ये कदम एक तरह सही भी दिखाई पड़ता है। तो ऐसे में ही yogi adityanath से जब ऐसा सवाल किया गया ताजमहल को लेकर, तो उन्होंने क्या जवाब दिया वो हम इस वीडियो में जानेंगे। uttar pradesh में विधानसभा चुनाव नज़दीक आने के साथ साथ सियासी हलचल भी तेज़ होती जा रही है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi kashi विश्वनाथ पहुंचे। साथ ही उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र में चल रहे विकास कार्यों का भी निरीक्षण भी किया। इस पूरी यात्रा के दौरान उनके साथ यूपी के मुख्यमंत्री yogi adityanath भी नजर आए। पीएम modi के दो दिवसीय दौरे को लेकर अखिलेश यादव की एक टिप्पणी भी काफ़ी चर्चा में रही थी। बीजेपी नेताओं ने अखिलेश यादव पर पलटवार करते हुए कहा था कि उन्होंने प्रधानमंत्री का अपमान किया है। अखिलेश ने सफाई देते हुए कहा था कि मैं योगी सरकार के खात्मे की बात कर रहा था। सियासी घमासान के बीच में सीएम yogi adityanath का इंडिया टुडे के साथ एक पुराना इंटरव्यू इस समय काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। इस इंटरव्यू में yogi adityanath सवाल पूछा गया था कि अगर आपकी सोच विदेशी नामों को बदलने की है तो क्या आप ताजमहल का नाम बदलकर राम महल भी कर देंगे? इसके जवाब में yogi adityanath ने कहा था कि अगर किसी विदेशी आक्रांताओं के द्वारा किसी कालखंड में ऐसा कार्य किया गया है तो उसको तुरंत बदल देना चाहिए, क्योंकि ये देश की सांस्कृतिक आज़ादी की लड़ाई भी है। इस देश की पहचान जिससे होनी चाहिए उसी के नाम पर ऐतिहासिक जगहों के नाम भी होने चाहिए। जहाँ तक बात ताजमहल की है तो हम उसका नाम राम महल आखिर क्यों नहीं करेंगे? अगर आवश्यकता होगी तो उसका नाम भी ज़रूर बदला जाएगा। शाहजहां ने ताजमहल मुमताज़ के लिए बनवाया नहीं, ये तो जांच का विषय है। yogi adityanath आगे कहते हैं कि ऐसी कोई विरासत नहीं है जो हमें ऐसे नाम दे गई। जो भी चीज़ें देश के हित में होंगी हमें वो कदम तुरंत उठाना चाहिए। ऐसा कदम उठाते समय हमें बिल्कुल सोचना भी नहीं चाहिए, हमें ऐसे कदम उठाने में बिल्कुल हिचकना भी नहीं चाहिए। आप गोरखपुर आएंगे तो देखेंगे कि जब कोई मुस्लिम पीड़ित होता है तो वो कहीं और नहीं जाता, वो मेरे पास ही आता है। अखिलेश सरकार से जो भी कोई पीड़ित होता है वो मेरे पास ही आता है। मैं जनता के लिए समय क्योंकि निकालता हूँ, बाकी लोग नहीं निकालते। उन्होंने आगे कहा कि हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ों को संतुलित भी किया है। पिछली सरकार में जिन चीज़ों पर सबसे ज़्यादा खर्च किया जाता था, हम लोगों ने ऐसी सभी चीज़ों के ऊपर रोक लगाने का काम भी किया है। पहले मंत्री और अधिकारी विदेश घूमने के लिए जाया करते थे, लेकिन हमने इन सभी चीज़ों को तुरंत रोक दिया। हमने कहा कि आप लोग अपने अपने क्षेत्रों में जाइए और अपने क्षेत्रों की समस्याओं को दूर करने के ऊपर काम करिए। अब यहाँ पर yogi adityanath ने कई सारी बातें जो हैं वो एक साथ साथ में कह दी। साथ ही साथ अखिलेश यादव के ऊपर भी उन्होंने सवाल ठोक दिया, क्योंकि अगर बीजेपी को इस समय यूपी में कोई टक्कर देता हुआ दिखाई दे रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ अखिलेश यादव हैं। इसके अलावा ना कांग्रेस वहाँ पानी मांग रही है, ना आम आदमी पार्टी वहाँ पानी मांग रही है और ना ही ए I am I am के असदुद्दीन ओवैसी वहाँ पर कुछ कर पा रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ अखिलेश यादव ही हैं जो कि वहाँ पर उनको टक्कर दे सकते हैं। और मायावती जी का तो देखिए मैं नाम भी लेना भूल गया। आपको क्या लगता है इस पूरी बात के ऊपर कि क्या ताजमहल का नाम बदला जाएगा? ज़रूर मुझे comment लिख कर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।